हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? I hope you all are doing great. तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी बताने जा रही हूँ UNDERARMS के लिए। आप अक्सर पूछते हैं कि मैम आपके UNDERARMS इतनी क्लीन कैसे हैं, आप क्या क्या करते हो? तो आज हो रहा है सारे रात से पर्दाफाश कि मैं क्या क्या लगाती हूँ और क्या क्या करती हूँ। तो चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। फटाफट स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम अपनी UNDERARMS को क्लीन करेंगे ताकि कोई भी डस्ट और डर्ट वगैरह हमारे UNDERARMS पे है तो वो साफ हो जाए। तो इसके लिए मैं ये रोज़ वाटर ले रही हूँ, ठीक है। रोज़ वाटर से हम अपनी UNDERARMS को टोन करेंगे, पहले इसकी टोनिंग करेंगे, ठीक है। इस तरह से हल्का सा ये सूख जाएगा, फिर हम ये कॉटन लेंगे और कॉटन से इसको साफ कर देंगे ताकि कोई भी वो है ना डस्ट वस्ट तो वो हमारा साफ हो जाए। तो इस तरीके से अपनी UNDERARMS को हम पहले क्लीन कर लेंगे, ठीक है। इसको क्लीन करने के बाद में फिर हम हल्का सा, ये देखो कितना डस्ट निकला इसमें से, जबकि बिल्कुल साफ था उसके बाद भी। ये देखो, ऐसे रोज़ वाटर से स्प्रे करते हैं ना तो फिर टोन भी हो जाती है हमारी स्किन, है ना। उसके बाद फिर हम थोड़ा सा ऑयल लेंगे, हम कोई भी ऑयल ले सकते हैं, मैं ऑलिव ऑयल ले रही हूँ, हम कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हम ऑयल लेंगे और इसके बाद ऑयल से इसकी फाइव टू टेन मिनट्स हल्के हल्के हाथों से मसाज करेंगे। बीच बीच में ना वाइब्रेशन देते रहेंगे, ठीक है। इस तरीके से ऑयलिंग करने के बाद में अब हमारा क्लीन हो गया बिल्कुल, ठीक है। अब हम इसके ऊपर एक बहुत ही इफेक्टिव पैक लगाएंगे। तो उस पैक को हम किस तरीके से तैयार करेंगे तो चलो देखते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम दूध लेंगे और दूध को हल्का सा गुनगुना सा दूध लेंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऐड कर देंगे देसी घी। और फिर अगर गुनगुना दूध हमारा नहीं है ना तो फिर घी पिघलेगा नहीं, तो हम माइक्रोवेव में भी थोड़ा सा इसको पिघला लेंगे। तो जब ये पिघल जाएगा उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी और उसके बाद लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मक्की का आटा, ठीक है। ये चारों चीज़ें मिक्स करने के बाद में अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे और इस तरह से हमारा ये पैक तैयार हो जाएगा, है ना। अब ये ना बहुत ही अच्छी स्क्रबिंग करेगा हमारी बॉडी के ऊपर। तो इस तरीके से हम थोड़ा सा ये पैक लेंगे और अपने जहाँ पर हमने ऑयल अप्लाई किया हुआ है वहाँ पर हम इसको मसाज करेंगे। इससे क्या पूरी डेड स्किन वगैरह जो भी हमारी बॉडी के ऊपर है ना वो सारा बिल्कुल हट जाएगा और बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा ये, ठीक है। तो इस तरीके से फाइव टू टेन मिनट्स इसकी मसाज करेंगे और फिर उसके बाद थोड़ी सी एक और मोटी लेयर लेते हुए हम इसको रख, रख देंगे, इस तरह से लगा देंगे, क्योंकि इसमें हमने मक्की का आटा डाला है ना। इसको हम पूरी बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हैं, गर्दन वगैरह पे, कोहनी वगैरह पे, कहीं भी हमारा कालापन है तो वहाँ पर भी हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। मेरे फेस पे लग गया थोड़ा सा, हाँ तो ठीक है, ऐसे इसको लगा रहने देंगे। फिर फाइव टू टेन मिनट्स बाद हम इसको वॉश कर लेंगे और फिर वॉश करने के बाद क्या अप्लाई करेंगे वो वॉश करके आती हूँ, फिर बताती हूँ, ठीक है। तो चलो इसे वॉश करते हैं।
तो ये देखो मैंने वॉश कर लिया, कितना साफ़ हो गया एकदम, बहुत ही बहुत ही बढ़िया फ़र्क पड़ेगा एकदम। हम इसे अप्लाई करते हैं ना, पूरी बॉडी के लिए भी बहुत ही अच्छा है ये, और UNDERARMS को तो नो डाउट बहुत ही बढ़िया चमका देगा। उसके बाद हम अपने इस पर मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएंगे, ठीक है। कोई भी हम मॉइस्चराइज़र या बॉडी लोशन हम अप्लाई कर सकते हैं। ये मैं चार्मिस वाला जो आजकल मेरा मोस्ट फेवरेट बना हुआ है, चार्मिस की क्रीम, इसको मैं अप्लाई करेंगे। इससे हम अपनी मसाज करेंगे। देखो इससे फाइव टू टेन मिनट्स हल्की हल्की मसाज करने के बाद में बस अब इसको हम वॉश नहीं करेंगे, इसको हम ऐसे ही लगा रहने देंगे। और ये हम हफ्ते में ना दो या तीन बार इसको करेंगे तो हंड्रेड वन परसेंट बहुत ही बहुत ही बढ़िया फ़र्क पड़ेगा, नो डाउट, ठीक है। अब इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। जाने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ में। तब तक I love you all, bye, take good care of yourself.